है गाईज चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाए ताकि आपको नई वीडियो नोटिफिकेशन मिलता रहे तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीज़े चैनल तो गाईज कोविन-19 की वज़े से अगर आपके घर में कोई medical emergency है आगे शादी के लिए आपको पैसे लेकर आपको समझ आ गया हुआ कि आपको बताएगा कि आप कैसे PNB बैंक से लोन के लिए अपलाई कर सकते हैं जी हाँ गाईज PNB यानि पंजाब नेशनल बैंक जो इंडिया के अंदर मोस्ट पॉफिलर बैंक है जो आपको लोन दे सकता है इस COVID-19 में भी मैं आपको यहा बैंते अब किरें कि आप पन्जाम नेशनल से लोन लेने के लिए क्लिए लोन अगर आ अपप लेना चाहती हुआ का आपने लाइक करना होगा अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आपको अपैल लिक नोटिकेशन मिलता रहे तो छलिए का आपको ल so guys COVID-19 में अगर आप लेना चाहते हैं लोन तो आपके लिए बैंक एक अच्छा विकल्प हो सकता है चाहिए वे कोई सभी बैंक हो इंडिया के अंदर क्योंकि बैंक आपको बड़ा लोन भी देंगे और जल्दी लोन भी आपको यहाँ पर देंगे क्लिक करने के बाद आपके सामने PNB बैंक की ओफिसिल वेबसाइट ओपन हो जाएगे आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे उपर इस स्क्रीन पर आपको यहाँ पर दिखाए दे रहा है एक लोन का टैब आप देख सकते हैं यहाँ पर लोन का टैब यहाँ पर नहीं दिखाई रहा है तो आपने ऊपर 3- में जाना है, सबसे नीचे स्क्रोल डाउन करना है, लोन का टैब आपको यहाँ पर दिखाई रहा है, सिंप्ली आपने लोन पर क्लिक करना है, परसनल लोन हमें लेना तो परसनल पर आपने कलिक करना होगा, जैसे आप Personal पर क्लिक करेंगे Personal Loan के जितने भी कैटेगरी है आपके सामने आ जाएगी, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर Punjab National Bank कहीं तरह के लोन देता है, जो आपको दिखाए दे रहे हैं सब से उपर, आप देख सकते है Personal Loan Scheme for Public, यानि Public Loan के लिए अप्लाइ कर सकती है, चाए आप कोई भी हो, आप Punjab National Bank से लोन के लिए अप्लाइ कर सकते हैं, दूसरा है Personal Loan Scheme for Doctors, अगर आप Doctors है तो आप लोन के लिए अप्लाइ कर सकते हैं, तीसरा है Personal Loan Scheme for Pensioners, अगर आप एक Pensioners है, आपकी Pension जो है, पंजाब National Bank के अकाउंट के अंदर आती है, तो आप यहाँ पर जो है Personal Loan के लिए अप्लाइ कर सकते हैं, चोथा Bank Scheme यहाँ पर PNB बागबान इसकीम, उसके बाद है Advanced Against Gold and Zewelry Loan, ठीके, चार से पांच तरह के लोन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, हम बात करेंगे आपर Personal Loan Scheme for Public के लिए, यानि आप Public है, तो आप Loan के लिए अप्लाइ कर सकते हैं, Loan की Detail जानने के लिए आपको Simply Read More पर Click करना होगा, जैसे आप Read More पर Click करेंगे, जो Detail है, Personal Loan लेने के लिए पंजाब National Bank से वो आपके सामने आ जाएगी, वाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर Detail दिखाए दे रही है, Personal Loan लेने के लिए आपके लिजबिलिटी क्रेटे रहे हैं, डोकुमेंट्स क्या देने हो, मैं आपको यहाँ पर अभी बताने वाला, तो पहले तो यहाँ पर यहाँ पर यह बोल ले कि आपको एक तो Loan पर्पोस करना होगा, किस चीज़ के लिए आप यह लोन ले रही हैं, आप सभी को बताएगा इस Personal Loan किस चीज़ के लिए जाते हैं, Personal Loan अपनी Personal जरूत को पुरा करने के लिए ले जाते हैं, जैसे अगर हमारे गर में कोई Medical Emergency आ गया है, शादी करना चाहते हैं, Home Renovation करना चाहते हैं, एजुकेशन के लिए पैसे जो रहते हैं, तो हम Personal Loan के लिए अपलाई कर सकते हैं, परपोस कर सकते हैं कि हम Marriage या फिर किसी चीज़ के लिए लोन ले रही हैं, उसके बाद गाई यहाँ पर यह बोली कि आप सैलिड होने चाहिए हमारे बैंक में, और आप जो है Permanent Employee होने चाहिए, किसी Central, State, Government, Public, Sector, Private Company के अंदर ठीक है, तो आप यहाँ पर लोन लेने के लिए Elisible होते हैं, चैक आप फैसिलेटी आपको यहाँ पर मिलेगी, अगर आप अधर Employee है, तो आप तीन साल से Service कर रहे होने चाहिए, ठीक है, आपको इस बात का ध्यान लगना होगा, Quantum of Finance में हम बात करें तो गाईज, यहाँ पर यह बोलेबी 15 time gross monthly salary, जो है maximum 10 lakh रूपे होनी चाहिए, Margin आपका बिल्कुल निल रहने वाला है, अगर हम security की बात करें तो गाईज, पंजाब निसल बैंक आपको यहाँ पर कहता है, भी third party guarantee की यहाँ पर जोट पढ़ने वाली, लेकिन suitable guarantor होना चाहिए, जो accept कर ले बैंक, ठीक है, तब आप eligible होंगे loan लेने के लिए, यह यह term loan है, जो आप 60 महिने तक के लिए ले सकते हैं, यानि 60 महिने तक के लिए आपको यहाँ पर यह loan मिल जाएगा, prepayment charges के अगर बात करूँ गाईज, आपकी prepayment charges जो है, निल रहने वाले है, rate of interest के अगर हम बात करें, click here पर click करने के बाद आपको rate of interest लिखाई देने वाले है, तो guys rate of interest आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, अगर मैं इसको एक एक करके बताऊँगा, आपको तो वीडियो काफी लंबा बन जे, क्योंकि retail loan, housing loan सब के लिए यहाँ पर अलग-अलग interest लोग यहाँ पर बता रखे हैं, अगर हम बात करें processing charges और upfront fees की, अगर है के लिए आपको यहाँ पर देना होगा, और अगर आप एक business रहे है, देने होगे ठीक है अब बात यहाँ पर आती है कि आपने लोन की इस तरीगे से अपलाई करना देखिए गाइज अगर मैं आपको स्क्रोल डाउन कर दिखाऊ तो गाइज यहाँ पर आपको अपलाई करने का कोई भी टैब यहाँ पर नहीं दिखाए दिरहा याँ आप ओनलाईन लोन के लिए अपलाई नहीं कर सकते हैं PNB Bank से उसके लिए आपको आपकी नियरिसट बना जाना होगा PNB Bank के आपने offline loan के लिए apply करना होगा offline अगर आप loan के लिए apply करते तो आपको जल्दी loan मिलिएगा आपका loan जल्दी approve होगा क्योंकि अगर आप online loan के लिए apply करते तो आपके loan के joha cancel होने के chance वहाओ तकरीवां 80% हो जाते क्योंकि अगर आप से थोड़ी सी कमी रहा जाती है लोन अप्लाई करने में फिर आपका लोन रिज्यक्ट हो जाता है लेकिन अगर आप ओफ लैन लोन के लिए अप्लाई करेंगा तो आपको जल्दी अप्रोल मिलेगा और जो है वो अब अगर आप पने प्लाई कर सकते हैं अगर आप पंजाभ नेसरे बंक बने से पर तो आपको जल्दी लोन मिलेगा अगर आप कशी तरही से अपने बेंक को मैंटेइन किया है तोका यह तिज्वी वीडियो पंज्ञाब नेस्टाब बैंक पर कैसे आप लोन के लिए नियुक्त काफ़ी कमेंट साया मैं आपको बता दू ओफलाइन आप के लिए अप्लाइ कर सकते हैं पंजाम नेसल बैंक से ओनलाइन अप्लाइन नहीं कर सकते हैं ठीक है तो लिए गाज मिलते हैं कर एक लिए वीडियो साथ आकल भी से इतना यह वीडियो के लिए बहुत बद्री रहा थैंक्यों सो मच